तो अगला प्रश्न है, ज़्यादातर अच्छे मोबाइल फ़ोन में लगे कैमरा सोनी कंपनी के क्यों होते हैं, जबकि निकॉन और कैनन भी कैमरा की कंपनियाँ हैं, वो मैन्युफैक्चर करती हैं? तो ये बहुत एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। मैं आपको एक बहुत ही अंदर की बात बताता हूँ। अंदर की बात नहीं है, पर अगर शायद शायद से आपको पता नहीं होगा, वो ये है कि निकॉन के जो फुल फ्रेम कैमरा जो होता है ना, बहुत ही डी सेवन फिफ्टी है, फिर डी एट टेन है, इसका जो सेंसर होता है वो सोनी का सेंसर है। सोचो, जो फुल फ्रेम का D four D four S का अलग है, वो निकॉन अपना बनाता है, पर यहाँ पे डी सेवन फिफ्टी का जो है, जो सबसे सस्ता फुल फ्रेम था डी सिक्स टेन था, उसका आपका सेंसर जो है वो सोनी बनाता है। और एप्पल का जो स्क्रीन होता है वो सैमसंग बनाता है। बहुत ही विडंबना की बात है, पर यह सच बात है, क्योंकि यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा कि कंपनियाँ जो बनाती हैं, मतलब एक स्केल पे जाने के बाद, एक मतलब एक स्तर पे जाने के बाद वो सिर्फ प्रॉफिट देखती हैं और उसका कितना सेल हो रहा है बस वही देखते हैं। उसको ये हाँ, इनोवेशन है, इनोवेशन होता है, बहुत अच्छी बात है, बट इनोवेशन के साथ साथ उनको प्रॉफिट चाहिए, उनको मुनाफा चाहिए, क्योंकि जितना माल बिकेगा, जितने सस्ते में वो प्रोड्यूस कर पाएंगे, जितने सस्ते में आ, वो अपना जो माल है वो बेच पाएंगे, जितना ज़्यादा मुनाफा होगा तो उनके लिए उतना फ़ायदा है, उनके कस्टमर्स भी खुश हैं, उनके जो शेयर होल्डर्स हैं, जो मालिक हैं, वो भी खुश रहेंगे। तो यहाँ पे आपको ये समझना पड़ेगा, ये अंदर की बात होती है कि कंपटीशन बाहर में ठीक है, बहुत अच्छी बात है, कंपटीशन नहीं होगा तो फिर माल कैसे बिकेगा, पर कंपटीशन के साथ साथ यहाँ पे ये भी देखना पड़ता है कि प्रॉफिट कहाँ पे सबसे ज़्यादा है। तो यही कारण है कि कंपनियाँ जो हैं वो कम खर्चे में ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा चीज़ अपने कस्टमर को देना चाहती है। और जैसे कि कैनन इस वजह से बहुत पीछे चला गया है, क्योंकि निकॉन ने सोनी का कैम सोनी का जो सेंसर है उसको लेके अपना फुल फ्रेम बेचना शुरू किया, तो फिर सोनी और निकॉन धड़ल्ले से बिकना शुरू हो गया। पर कैनन चार साल पहले, तीन साल पहले बहुत पीछे चला गया, क्योंकि वो सेंसर अपग्रेड नहीं कर रहा था, उस तरीके से अच्छे क्वालिटी का सेंसर नहीं बना रहा था। कैनन अपना सेंसर खुद बनाता है, निकॉन सोनी से खरीद के करता है। तो ये कारण था, अंदर की बात होती है। तो ये सिंपल चीज़ है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि अंदर ही अंदर चलता रहता है, क्योंकि जब भी आप फोटोग्राफी करो, कुछ भी करो, क्या फ़र्क पड़ता है। यहाँ पे उनको सिर्फ देखना पड़ता है कि उनका कितना कैमरा बिक रहा है और कितना उनको मुनाफा हो रहा है, दैट्स अबाउट it.